दोस्तों अगर आप सोच रहे हैं कि under 30,000 की range के अंदर आपको ऐसा laptop मिल जा इसके अंदर आप बड़े अराम से PUBG खेल सके या फिर जैसा वीडियो आप अभी देख रहे हैं ऐसा वीडियो एडिट कर सके पब्लिश कर सके यानि कि वीडियो एडिटिंग का काम उसके अंदर कर स सके और अपना जो काम वगएरा होता है न बड़े अराम से कर सके तो 100% यह पॉसिबल है जी हाँ दोस्तों मैं लेके आया हूँ इस वीडियो के अंदर वो laptop जिसके अंदर आपको वीडियो एडिटिंग गेमिंग का शौक आपके रोज मारा के जो काम होते हैं म्यूजिक जो laptop से उनकी series को फटा वट स्टार्ट करते हैं मेरा नाम है संदीप और चानल का नाम है टेक वानी बिना वक्त गवाए पहले laptop को मैं आपको सामने लेके आता हूँ जो दोस्तों पहले अगर laptop की बात करें तो हो है HP का 15 यह AMD की resin processor के उपर चलता है AMD की जो resin series है वो specially design की गई ह editing के लिए और gaming purpose के लिए यह 2.5 GHz की frequency वाला processor है जो की 4 MB की L3 cache memory के उपर चलता है तो 4 MB की L3 cache memory अपने आप में काफी अच्छी performance आपको देखने को मिल जाएगी इस processor के अंदर 4 GB की सिंदर आपको RAM देखने को मिलने वाले जिसको आप 8 GB, 12 GB या इवन 16 GB तक भी बढ़ा सकते ह है तो काफी futuristic laptop है यानि कि आगे तक आपके काफी काम आने वाला है AMD का Radeon Vega 3 का आपको graphic support मिलने वाला है तो की integrated काफी अच्छा graphic के अंदर आपको देखने को मिलेगा gaming के अंदर editing के अंदर 1 TB की आपको hard drive देखने को मिलेगी साथ ही आपको मिलेगा Windows 10 का home edition जिसके अंदर आप आपको HD screen देखने को मिले वाली है जो की 220 nits के ओपर चलती है यानि की काफी अच्छी आपको performance देखने हो मिलेगी gaming के अंदर भी 2 kg के आसपास का weight है और HP की fast charging का support देखने हो मिलने वाला है अब HP वाले क्या बोलते है कि 0 से 50% जो है वो हमारा laptop चार्ज जाता है सिरफ 45 मिनट के अंदर हला कि ऐसा ये नहीं लिखेंगे कि जब off होगा तभी ऐसा होने वाला ये मैं आपको बता देता हूँ कि जब off होगा तभी ऐसा होगा कि आपको 45 मिनट के आसपास में 50% चार्ज हो जाएगा वैसे अगर आप on करके रखते तो 50-50 मिनट के आसपास आपका लग है मतले कि कंपनी को इतनी जुट बोलनी चे जितनी मले इंसान पकड़ना सके तेरा गंटे तो भूल जाओ दोस्तों मतले लाप्टॉप बहुत अच्छा है कॉन्फिग्रेशन बहुत अच्छी है सब कुछ कमाल दमाल है लेकिन इस चीज़ पर जो ये कंपनी हर एक चीज़ बोल देती है और उस पर विश्वास मत कीजेगा तेरा गंटे तो भूल जाओ आठ नो गंटे भी नहीं मिलने वाला है पांच छे गंटे का बैटरी पेक अप मिलेगा अगर आप्टिमाइजड आपने सिच्विशन में यूज़ करा तो शायद आपको साथ गंटे का मिल जा है अगर आपका बजट 30,000 के अंदर का है तो 28,000 की रेंज में आसपास ही मिल जाता है 28,000 से 39,000 के बीच में चलता है नीचे में लिंक में मैं डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूँगा उस पर जाके क्लिक करके देख लिए कि करंट प्राइस क्या है 28,000 की रेंज में आपको मिल जाएगा और अगर आप इस लाप्टॉप के लिए जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं दोस्तों दूसरे लाप्टॉप के बारे में बताने से पहले एक खुशकबरी में बता दूँ कि लास्ट गिववे बहुत है सक्सेसफुल रहा सब भी लोगों को प्राइज मिले और I am very happy सब लोगों को मतलगी gaming headphone देखने को मिले है तो now the biggest giveaway is back अब दुबारे से gaming headphone का giveaway में करने वाला हूँ तो अगर आपने चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर लीजे बहुत जल्दी मैं इसकी updates आपको दूँगा बात करते हैं दूसरे laptop के बारे में जो कि यह Dell brand का यह है Dell Vostro 34780 दोस्तों यह laptop आपको 39,990 रुपे का मिल जाएगा जिसकंदर आपको Intel का Core i3 8th generation का process देखने हो मिलेगा 8th generation जो है वो सबसे latest generation चल रही है 2.2 gigaards का frequency का इसकंदर आपको support मिलेगा साथ ही आपको 4GB की RAM मिलेगी जिसे आप 8GB 12GB तक बढ़ा सकते हैं 1TB की आपको hard drive देखने हो मिलने वाली है साथ है आपको 14 inches की HD screen देखने हो मिलेगी सबा 2 kg के आसपास इसका weight देखने हो मिलेगा क्योंकि सकंदर CD, DVD दोनों का support मिल जाता है इसलिए weight 2 kg के आसपास ठीक टाक है आपको USB 3.0, HDMI, VGA port, सबी तरीके की port आपको देखने को मिलने वाले है LAN, Wi-Fi, Bluetooth वगेरा दोस्तों सकंदर Wave Max का आपको audio system देखने हो मिलता है तो audio quality की आपकी काफी अच्छी हो जाएगी बाकी webcam का support तो ही एक चीज मैं आपको बतायता हूँ जो PUBG जो game है वो 4GB की RAM में भी चल जाती है लेकिन 8GB के अंदर आपको पूरी performance देखने हो मिलती है ऐसे में GTA की अगर मैं बात करूँ GTA Vice City या इसकी बात करूँ PUBG की तो अगर आपको 4GB का RAM मिल रहा है तो आप upgrade कर सकते हैं उसे RGB करा लेजएगा आपको काफी अच्छी performance जो है वो देखने को मिल जाएगी और दोस्तों अब बात कर लेते हम तीसरे laptop के बारे में जो की काफी अच्छा brand है Lenovo का IdeaPad 330 ये 29,872 रुपे का आपको मिल जाएगा जिसकंदर आपको 7th generation का i3 प्रोसेस देखने को मिलने वाला है ये 2.3 GHz की frequency पे चलता है जिसमें आपको 3MB की L2 cache देखने को मिलेगी साथ ये आपको 4GB DDR4 RAM का support देखने को मिल जाएगा 1TB की सिकंदर आपको hard drive देखने को मिलती है साथ में DVD, read, write दोनों का support आपको मिलेगा 15.6 का full HD screen आपको देखने को मिलेगा जो की 1920 x 1080 के pixel पे चलता है anti glare screen का आपको coating देखने को मिलेगा अब anti glare से दोस्तों क्या होता है कि अगर आप student है आप काफी देर तक screen को देखते हैं फिर आप professional है जो सुबह शाम तक मुझे laptop के सामने बैठते हैं तो ऐसे में anti glare screen जो है वो आपको काफी support देने वाले आपको आखों के ओपर इतना जोर नहीं पढ़ने वाला है एक और अच्छी बात यह है कि यह laptop 180 degree तक खुलता है तो presentation की time भी काफी काम आता है मैं normal laptop इतने खुलते हैं यह पूरा खुल जाता है 180 degree तक 2 kg के आसपास इसका weight होने वाला है और 18,000 की range में आपको मिल जाएगा तो काफी अच्छा ही laptop है आप इस laptop के लिए भी जा सकते हैं दोस्तो चौते अगर मैं laptop की बात करता हूँ तो वो है Asus का VivoBook और Asus के laptop आचकल काफी अच्छा perform कर रहे हैं तो इसकी भी configuration के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों model का नाम है 27NZV03 अगर आपको model का नाम याद करने में दिक्कत है तो मैं नीचे description में दे दूँगा आप उस link पे click कर सकते हैं काफी sleek जो है इस laptop का design है काफी slim है काफी अच्छा laptop ही हाथ में काफी lightweight भी है सिरफ 1.55 kg का इसका weight है तो काफी lightweight है उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है जो on the go रहते हैं जो लोग travel काफी करते हैं बैग में रखके उनको घुमना होता है तो ऐसे में weight काफी कम है इसका इस laptop के अंदर आपको pre-installed window home edition देखने को मिल जाएगा Windows 10 का version आपको देखने को मिलने वाला है Intel के core i3 processor का आपको support देखने को मिलेगा जो कि 7 generation का है 4 GB की सिंदर आपको DDR4 की RAM देखने को मिलेगी DDR4 की RAM काफी अच्छी मतले की performance आपको देखने को मिल सकती है Intel का HD 620 का आपको integrated graphic card देखने को मिल जाएगा तो graphics भी काफी अच्छी होने वाले है 1 TB का आपको hard disk का support देखने को मिलने वाला है जिसके अंदर आप काफी सारी अपनी movies को store कर सकते है 14 inches की आपको HD screen देखने को मिलने वाली है एक अच्छी बात जो मुझे इसके अंदर देखने को मिली दोस्तों वो है fingerprint sensor का support होना इससे में आपकी privacy मिली security का आपको काफी ध्यान रखा गया है तो fingerprint sensor इसके अंदर देखने को मिल जाता है आपको HDMI port भी इसके देखने को मिल जाएगा अगर आप professional है तो आपको presentation वगरा देने में काफी असानी रह जाएगी साथ ही आपको USB 3.0 या 2.0 दोनों का support मिलने वाला है audio jack भी इसके देखने को मिल जाएगा वन यार के warranty से देखने हो मिलती है आसूस का brand काफी अच्छा है अगर आपको laptop ये lightweight है आपको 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 पसंद आया होगा एक मैं video end करने से पहले आपको एक important बात बताना चाहता हूँ कई बारे आप Amazon या Flipkart या ऐसी किसी website पर जब आप search करते हैं तो उसमें देखते हैं कि कुछ laptop जो है refurbished version आपको देखने को मिल जाते हैं अब आपको refurbished जो laptop है वो लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए इस पर मेरा आपको सुझाओ ये है कि आप refurbished के लिए ना जाएगा क्योंकि reason ही होता है कि पुरानी चीज़ खासकर electronic item उसको जितना बर्ज़ आप refurbished कर लिए जितना बर्ज़ आप company से आप ठिक करा लिए लेकिन पुरानी चीज़ तो पुरानी ही रहती है नई चीज़ के अपने एक life होती है electronic item की मेरा personal मानना ये है कि refurbished के लिए नहीं जाना चाहिए 30,000 is a good range अगर आपको 30,000 रुपे खर्ची करने है और इतने उमदा laptop अगर आज के तारिक में मार्केट में available है तो शायद आप अगर आपको वीडियो पसंता है तो लाइक जरूर कीज़ेगा दोस्तों चानल को सब्सक्राइब करेंगे तो मुझे काफी होसला मिलता है मैं मिलता हूं आपसे जल्दी नेक्स्ट वीडियो के अंदर